वेलकूम और इन्फोर्मेशन कालेक्षिन चैनल मैं राखिज कुमार दोस्तो आज की वीडियो में बात करूँगा एटेल डीटीएच और जी नेटवर्क के बारे में जैसा कि दोस्तों बतातूँ एटेल डीटीएच के प्लेटवर्म पे दो अक्टूबर से ऑफिसियली जी प्लेक्स चैनल लाउंच होना था लेकिन उसकी प्रोमो वेगरा अभी सही चैनल को वहाँ पे सुरू कर दिया गया है एटेल डीटीएच के प्लेटवर्म पे कि अगर आप एटेल डीटीएच के सस्क्राइबर है तो चैनल नमबर टू सिक्सी नाइन पे जी प्लेक्स स्क्रीन वन और चैनल नमबर टू सिवेंटी पे जी प्लेक्स स्क्रीन वन एचडी देख सकते हैं उसके लावा दोस्तों जी प्लेक्स स्क्रीन टू आप देख सकते है चैनल नमोर 500 पे तब ही मेरे पास कुछ मेरे सब्सक्राइबरों ने क्लिप वेजा है जो मैं आपको इस वीडियो में आड़ करके दिखाता हूं तो गैसे कि देख सकते जीपलेक्स एजडी का मेरे पास वीडियो क्लिप मेरे सब्सक्राइबर दुवारा दिया गया है जो कि जारकंड से है छोटी ने इस वीडियो क्लिप को भेजा है मेरे पास तो बैसिकली देख सकते जी प्लेक्स एजडी 270 नंबर पर आपको देखने को मिल रहा है और इसके लाबा हाइड जी प्लेक्स एजडी टू भी आपको 500 चैनल पर देखने को मिलेगा इसके लिए 299 रुपीज हाई डेफिनेशन के लिए चैनल के लिए आपको देना होगा उसके बाद सी टू सी यानि की सिनेमा टू होम आप अराम से अपने घर में ही देख सकते हैं तो यह जी अपने फ्लेटफॉर्म पर जी प्लेक्स चैनल को लॉंच कर दिया गया है और दो अक्टूबर से इस पर आपको नए नए मूवीज प्रीट आपको देखने को मिलने वाला है प्री आपने यस वीडियो किलीप में देखा जीपलेक्स एस सक्क्रीन 1 nd डिकाया है एक ते स्क्कायबर को कहना है कुछ बॉक्सेस में सिर्फ गया इас बडारों देख दिख रहे हैं तो धीर धीर अप्डेशन हो जाएगा और कु मिलने वाला है Standard Definition के लिए 199 रुपीर चार्ज है और High Definition के लिए 299 रुपीर इसकी सस्क्रिप्शन चार्ज है Hope सब्सक्राइब जो वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सस्क्राइब करें साथी बेल आइकन पे भी क्लिक कर लिजे तक ही हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे Thank you very much for watching this video Thanks a lot